हेलो दोस्तों, हमारे YouTube चैनल AYURVEDIC TIPS में आप सभी का एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जीभ पर छाले पड़ने पर किया जाने वाला एक बहुत ही सरल आयुर्वेदिक प्रयोग बताने वाला हूं। प्रयोग को बताने से पहले मैं आप सभी से गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आज ही से सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही में दोस्तों, नीचे दिए गए बेल आइकन को आप दबाना ना भूलें ताकि जब भी कभी कोई नई वीडियो मैं अपलोड करूं वो आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं उस आयुर्वेदिक प्रयोग के बारे में। दोस्तों, कुछ लोगों को लंबे समय तक मुंह में छाले रहते हैं, जो एक बार हो जाएं तो ठीक होने का नाम ही नहीं लेते। मुंह में छाले होने का मुख्य कारण पेट का खराब होना होता है। मुंह में छाले होने के कारण रोगी ना तो कुछ खा सकता है और ना ही कुछ पी सकता है। बोलने में भी बहुत परेशानी होती है। मुंह के छालों से आप हमारे इस आयुर्वेदिक उपाय को बहुत जल्द ठीक कर सकते हो। तो इस प्रयोग के लिए आपको चाहिए सुहागा, जिसे हम टंकण भस्म भी कहते हैं, और शहद। जी हाँ, सिर्फ ये दोनों ही औषधियाँ आपको चाहिए। तो करना क्या है, सबसे पहले आप सुहागा की आधा से एक ग्राम चूर्ण की मात्रा ले लीजिए और इसे आप एक चम्मच शहद में अच्छी तरह से मिला लें। अच्छी तरह से मिलाने के बाद जब ये अच्छी तरह से मिल जाए तो इसे आप रोगी की जीभ पर लगाएं जहां पर छाले पड़ गए हैं। ऐसा आप बार-बार करते रहें एक चम्मच के प्रयोग से ही। इस घोल को, इस मिश्रण को लगाने के बाद मुंह से लार को आप गिरने दें कुछ देर तक लगातार। ऐसा आप दिन में कम से कम दो से तीन बार जरूर करें। एक ही दिन में दोस्तों आपको आश्चर्यजनक लाभ होगा। मुंह के छालों से मुक्ति पाने के लिए दोस्तों ये सबसे उत्तम आयुर्वेदिक उपाय है। इससे बढ़िया प्रयोग आपको कहीं भी नहीं मिलेगा। आप भी इसे आजमाएं और इसका लाभ उठाएं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। फिर मुलाकात होगी आपसे कुछ अन्य औषधियों के बारे में। तब तक के लिए धन्यवाद।